Hindi Diwas 14 सितंबर के दिन 1949 में हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा दिया गया था। चलिए इस वीडियो में हम दो टॉपिक पर बात करते हैं। पहला कि किस तरह से तय किया गया कि हिंदी ही भारत की राजभाषा होगी, और दूसरा किस तरह से दूसरे विश्व युद्ध में जापान ने मित्र देशों के सामने आत्मसमर्पण किया था। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है मेरा आपसे कि नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो भी आप देख सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। दरअसल साल 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तो आज़ाद भारत के सामने कई बड़ी समस्याएं थी, जिसमें से एक समस्या भाषा को लेकर भी थी। भारत में सैकड़ों भाषाएं और बोलियां बोली जाती थी। ऐसे में राजभाषा क्या होगी ये तय करना एक बड़ी चुनौती थी। हालांकि हिंदी भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है। यही वजह है कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने हिंदी को जनमानस की भाषा कहा था। संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद 14 सितंबर को यह फैसला लिया कि हिंदी ही भारत की राजभाषा होगी। संविधान के अनुच्छेद 343(1) में इसका उल्लेख है। इसके अनुसार भारत की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। साल 1953 से हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए हर साल 14 सितंबर को Hindi Diwas मनाने की शुरुआत हुई। हालांकि हिंदी को आधिकारिक भाषा चुनने के बाद ही गैर हिंदी भाषी राज्यों का विरोध शुरू हो गया। सबसे ज्यादा विरोध दक्षिण भारत के राज्यों से हो रहा था। विरोध को देखते हुए संविधान लागू होने के अगले 15 वर्षों तक अंग्रेजी को भी भारत की राजभाषा बनाने का फैसला लिया गया। लेकिन जैसे ही ये तारीख नजदीक आने लगी, दक्षिण भारतीय राज्यों का अंग्रेजी को लेकर आंदोलन फिर से जोर पकड़ने लगा। इसलिए सरकार को 1963 में राजभाषा अधिनियम लाना पड़ा। इसमें अंग्रेजी को 1965 के बाद भी कामकाज की भाषा बनाए रखना शामिल था। राज्यों को भी अधिकार दिए गए कि वे अपने मर्जी के मुताबिक किसी भी भाषा में सरकारी कामकाज कर सकते हैं। फिलहाल देश में 22 भाषाओं को आधिकारिक भाषा का दर्जा मिला हुआ है। आज हिंदी दुनिया की तीसरी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है। हमारे देश में 77% लोग हिंदी बोलते, समझते और पढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम अपने दूसरे टॉपिक पर। दूसरे विश्व युद्ध में 2 सितंबर के दिन 1945 में जापान ने मित्र देशों के सामने आत्मसमर्पण किया था। इसी के साथ इतिहास के सबसे लंबे चलने वाले युद्ध का अंत हो गया। दरअसल महीनों पहले ही ये तय हो चुका था कि जापान को आत्मसमर्पण करना ही पड़ेगा। जर्मनी भी मित्र देशों के सामने घुटने टेक चुका था और केवल जापान ही था जो टक्कर दे रहा था। जुलाई 1945 में अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी ट्रूमैन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल और सोवियत संघ के नेता जोसेफ स्टालिन जर्मनी के शहर पोट्सडैम में मिले। यहीं पर ट्रूमैन और चर्चिल के बीच इस बात पर सहमति बनी थी कि अगर जापान तत्काल बिना किसी शर्त के समर्पण नहीं करता है तो उसके खिलाफ कड़ा कदम उठाया जाएगा।
ये कड़ा कदम अगस्त में जापान पर परमाणु बम की विनाशकता लेकर आया था। एक के बाद एक दो परमाणु बम के हमलों ने जापान को पूरी तरह बर्बाद कर दिया था। जापान के सामने अब आत्मसमर्पण के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा था। यही वजह था कि दूसरे विश्व युद्ध में जापान ने मित्र देशों के सामने आत्मसमर्पण किया था। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस वीडियो के दोनों टॉपिक आपको पसंद आया होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.